मानिय मुख्मंद्री नितीश कुमार जी ने जो सदन में कहा कि विद्याले 10 से 4 चलेगा 15 मिनट पहले सिख्छक आएंगे 15 मिनट बात जाएंगे इप ब्रह्म वाक्य है ब्रह्म वाक्य को कोई इनकार नहीं कर सकता है वह इसे ही समय सारनी को कोई इनकार नहीं नहीं कर सकता है इसलिए मुख्मंद्री जी का सदन में दिया गया मन्तबी महत्तपुर्ण होता है अब पाता रहा हूं ना भोजपूर में भोजपूर के जिलाएं सिक्षा पदाधिकारी का पत्र मेरे पास है जो कारवाई हुआ उसका भी पत्र मेरे पास है उसकी कोई परसंगी इकता नहीं है जब सदन के नेता ने कह दिया तो विधाई का बड़ी होती है और कारिपालिका को चाहिए वो मुख सचीव हो चाहिए अपर मुख सचीव हो उनको मानिये मुख मंत्री जी का जो आदेश है उसका अनुपालन करना होगा अखिर नहीं मान रहा है मानना पढ़ेगा नहीं कई से मानियेगा अब तो सिच्चक लोग कहा जै अब 10 में जा रहे हैं हम उसके बीच से जीत के आते हैं अब 945 में सिक्षक जा रहे हैं अब आप वाद को संबाद मत बनाईए अरे वो एक जिले का रिपोर्टिंग आप बता रहे हैं भोजपूर का अब यह तो ऐसा बात है कि चेज़े चरबाहा विद्याले में राजीति ज्यान लिए हैं वही तो सभावी कहें कि विधायका का यह प्रधान होगा वो महत्वपूर्ण होगा बात नहीं मान रहे हैं कई से बात नहीं मानिएगा कई से अब बाद को संबाद नहीं मानिए एक जिले की घटना के आधार पर जब मुख मंत्री जी ने सदन में कह दिया तो ब्रह्मा विष्णू महेश है उब्रह्म बाक्य है कोई अपर मुख सचिव चाहे मुख सचिव हो उनके उनके जो प्रशास के छमता है उसके बाहर है दिसीमा के बाहर है कि मुख मंत्री जी का आदेश हर हालत में मानना होगा जो आरा वाल है ना बिलकुल उसको संञ्ञान मिलेंगे उसको संञ्ञान मिलेंगे नहीं नहीं अरे बह jaha में जो पत्र जारी हुआ और इसके आलोक में जो कारवाई हुई है शिक्षक्छक का जो अगर आप इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पेज को लाइक कीजिए और वीडियो को शेर कीजिए अगर आप इस वीडियो को यूटुब पर देख रहे हैं तो यूटुब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के आइकॉन को दबाईए